जन्पद में रात्री कर्फ्यू में सडकों पर लोगों का आवागमन जारी है जिसके संबंध में एडियम सिटी राकिस कुमा सिर्वास्तों ने बताए कि सासन के नेदेशां सार जन्पद में शुक्रवार की रात 9 बजे से सोमवार की सुभा 7 बजे तर कोरना कर्फ्यू प्र नुमती है तथा कर्फ्यू के समय में जो लोग अनावश्यक निकल रहें उनके वाहनों का चालान कर मुकदमा भी पंजिक्रित किया जा रहा है इस जौरान शुक्रवार को महानगर के विविन चौराहों पर नाइट कर्फ्यू का आंसिक असर देखने को मिला दुकानों के स चटर बंद रहें लेकिन फुटपात पर दुकाने खुली रही और लोगों का हुजूम देखा गया इस संबंद में गोरकपुर न्यूज से बात करते हुए एडियम सिची राकेश कुमार से रवास्तों ने कहा अगेशन के निर्देश के ख्रम में रातरी नौ बजे से सुबा साथ बजे तक कर्फ्यू लग जारी रहेगा और केवल आवश्यक शुबनायज़ से किसी को हॉस्पिटल जाना है या दवाई की दुकान पर जाना है केवल उनको एलाउ किया जाएगा बाकी सभी लोगों को एलाउ नहीं रहेगा उनके खिलाब धारा 188 CRPC में मुकतमा दर्ज किया जाएगा